दोस्तों, गोभी का सीज़न आ गया है तो मैंने बनाई बहुत ही बढ़िया और टेस्टी मसालेदार गोभी। बहुत ही सिंपल recipe पर उतनी ही टेस्टी, रोटी और चावल दोनों में ही बहुत ही बढ़िया लगेगी। इसके लिए सबसे पहले मैंने पतीले में पानी ले लिया है, इसे गर्म करने के लिए रखा है। इसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया और 1/4 चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है। अब हम इसमें गोभी डाल देंगे और गोभी मैंने मीडियम साइज़ की काटी है। अब इस गोभी को हम 5 मिनट के लिए पकने देंगे। 2 से 3 उबाल आए तो हम लोग हाफ कुक करेंगे, पूरी तरह से नहीं पकाएंगे, हाफ कुक करके इसे निकाल लेंगे। ये देखिए गोभी ऑलमोस्ट हाफ कुक हो गई है, इसे हम निकाल के साइड में रख लेते हैं। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ मैंने किस साइज़ का, थोड़ा बड़ा साइज़ की गोभी रखी है और बिल्कुल हाफ कुक करके इसे ले ली है। चलिए अब तैयारी शुरू करते हैं। सबसे पहले पैन में मैंने 2 टेबलस्पून ऑयल लिया है, आधा चम्मच इसमें जीरा डालेंगे। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटी हुई लहसुन। मैंने 8 से 10 लहसुन की कलियाँ ली है। उसके साथ ही साथ एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है और उसे भी बारीक काट के डाल दिया। अब इन दोनों को हम अच्छे से फ्राई करेंगे, मीडियम आंच पे इन्हें अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैंने थोड़ा सा क्रश किया हुआ धनिया डाला है, जो अक्खा धनिया आता है उसको हल्का सा क्रश करके डाला है, तो उससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा और एकदम अच्छी सी महक आएगी। ऑयल में जैसे ये धनिया फ्राई होगा बहुत ही बढ़िया महक देगा। साथ ही साथ 3 हरी मिर्चें डाल दी है, उसे भी अच्छा से भून लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बड़े साइज़ के 2 टमाटर, इन्हें अच्छे से पका लेंगे। एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। फिर हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डालने से हमारा जो टमाटर है वो जल्दी से पक के तैयार हो जाएगा। मिक्स करने के बाद इसे ढक के हम 5 मिनट तक पकने देंगे। 5 मिनट में आप देखोगे टमाटर हल्के से गल चुके हैं। तो एक बार आप इसे अच्छे से मिक्स करें। देखिए बिल्कुल टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम मसाले डालेंगे इसमें। तो 1 चम्मच धनिया पाउडर लिया है, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर और 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। मसालों को 30 सेकंड के लिए अच्छे से भून लेंगे। ज़रा सा पानी ऐड कर रही हूँ, बिल्कुल जस्ट 1 चम्मच जितना, ताकि मसाले ना जले। ज़्यादा पानी ऐड नहीं करिए। अब इसको अच्छे से मिक्स कर दें। मसाले जितने अच्छे भूनते हैं उतनी ही हमारी जो सब्ज़ी होती है उसका टेस्ट आता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, मसालों को हमेशा धीमी आंच पे भुना जाता है। तो ये अच्छे से ऑयल निकलने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है 1 बड़ा चम्मच दही। अच्छे से दही को फेंट के लिया है, ज़्यादा दही नहीं डाल रहे हैं और ज़्यादा खट्टा भी नहीं होना चाहिए क्योंकि मैंने ऑलरेडी टमाटर ऐड किए हैं। तो 1 बड़ा चम्मच मैंने इसमें दही डाला है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे फिर से 5 मिनट के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे। अब देखिए आप देख सकते हैं चारों तरफ ऑयल निकल गया है, बिल्कुल बढ़िया सा हमारा मसाला भुन के तैयार है। आप देखिए मसाले की रंगत कितनी बढ़िया है, साथ ही साथ जो टमाटर डाले थे वो पूरी तरह से गल चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी गोभी। गोभी डाल के आप इसे अच्छे से मिक्स करें, पूरी तरह से मसाला उसमें कोट हो जाए उस तरह से आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें।
अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी और आधा चम्मच गरम मसाला। इन दोनों को भी अच्छे से मिक्स कर लें। अब दोस्तों गोभी को इन मसालों के साथ अच्छे से पकने देना है। हमारी गोभी आधी पकी हुई है, अभी हमें 50% और पकाना है। साथ ही साथ मसालों के अंदर भुनने से उस गोभी के अंदर पूरा मसाले का टेस्ट आ जाना है। तो हम इसे ढक के 5 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देंगे। देखिए गोभी हमारी ऑलमोस्ट पक के तैयार है और आप देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया एकदम मसालों से पूरी तरह से कवर हो चुकी है। तो देखिए बिल्कुल बढ़िया सी गोभी हमारी तैयार है। अब आप हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और बस हमारी गोभी बनके तैयार है। एकदम बहुत ही बढ़िया टेस्टी मसालेदार गोभी तैयार है। दोस्तों आप रोटी के साथ खाओ, आप चावल या दाल के साथ खाओ, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है और बहुत ही टेस्टी। एक बार ज़रूर आप बना के ट्राई करें।